Hello guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो हम डिस्कस करेंगे अपने exercise 7.9। तो इसके आज हम करेंगे अपने question नंबर 12 से लेके 22 तक। तो अपनी लास्ट वीडियो में हमने 1 से लेके 11 तक सभी क्वेश्चंस अच्छे से कंप्लीट कर लिए थे और अपने इस exercise से concept को भी पढ़ लिया था। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं question नंबर 12 से। तो question नंबर 12 से स्टार्ट करने से पहले एक बार इस exercise के concept को रिवाइज कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या concept था। तो exercise 7.9 में हमने पढ़े था डेफिनेट integration. क्या स्टार्ट किया थी हमने अपनी डेफिनेट integration. तो डेफिनेट integration और इनडेफिनेट integration में क्या फर्क होता है? डेफिनेट integration वो होती है जिसमें आपको लिमिट्स दे दी जाती हैं, मतलब आपको इन लिमिट्स के अंदर ही काम करना है। तो ए से बी आपको लिमिट दे दी गई है और आपको इसका इंटीग्रेट करना है। तो सिर्फ यही फर्क होता है आपका डेफिनेट integration में और इनडेफिनेट integration में। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं? आपको सिंपली क्या करना है, जैसे आप इनडेफिनेट integration करते थे, कैसे करते थे, ये एफ एक्स का integration है, ठीक है। तो आप इनडेफिनेट integration में इसको इंटीग्रेट करते थे तो आपके पास क्या आता था, एक फंक्शन प्लस सी, एक कॉन्स्टेंट आ जाता था। तो अब आपको क्या करना है, इतना लिखना है, उसके बाद आपको क्या लिख देना है, ए बी। या यहाँ पे देखिए, ये इसको ना फोकस करें, अब इसको करो ए बी। ए बी कैसे लिख दिया हमने, यहाँ इंटीग्रेट करना था ना, तो ये दोनों इसकी लिमिट है, तो हमने ब्रैकेट लगा के यहाँ लिख देना है ए और बी। उसके बाद हमें क्या करना होता है, indefinite integration, sorry definite integration में upper limit minus lower limit, ये इसका फॉर्मूला होता है। अपर लिमिट मतलब एक बार एक्स की जगह हमें बी पुट करना है तो ये बन जाएगा माइनस लोअर लिमिट, एक्स की जगह क्या पुट करना है, ए पुट करना है, ठीक है। आगे अच्छे से समझ। तो अब यहाँ पे क्या बन जाएगा, F of B minus F A. तो अब आप ध्यान से देखो तो कॉन्स्टेंट तो कैंसिल हो गया है यहाँ पे, तो इसका मतलब आपको कॉन्स्टेंट लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि आपका एफ एक्स का integration आएगा एफ एक्स, मतलब capital F x A B, तो F of B minus F of A. तो इस तरह से आप अपनी डेफिनेट integration को सॉल्व करते हैं। तो ये तो हो गया हमारा concept. अब स्टार्ट करते हैं question नंबर 12 से। तो question नंबर 12 की स्टेटमेंट है integration of cos square x d x zero to pi by two. तो ये इसकी स्टेटमेंट आपकी। तो आपको पता है कि ये exercise एक तरह से आपने जितनी अगर पीछे exercise कर ली है अच्छे से 7.7, तो आपको integration में तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि सभी exercise के concept इस exercise में यूज होंगे। तो आपका integration बिल्कुल नॉर्मल है, सिर्फ बस आपको लिमिट बाद में पुट कर देनी है। तो करते हैं normal integration. Cos square x की integration क्या होती है, जब हमने बेसिक Formulas पढ़े थे integration के, तब मैंने आपको बताई थी कोस स्क्वायर एक्स को डायरेक्ट इंटीग्रेट नहीं करते, इसको कन्वर्ट करते हैं किसमें, one plus cos two x by two में। आप क्या कर सकते हो, वन बाय टू बाहर कॉमन आ सकता है, ठीक है, integration से बाहर आ सकते हैं। अंदर क्या बचा, one plus cos two x zero to pi by two और डी एक्स, ये बच गया आपके पास। इसके बाद कैसे सॉल्व करेंगे इसे, वन का integration, पहले तो सिंपल नॉर्मल integration करनी है, तो वन का integration हो गया एक्स, कोस टू एक्स का integration sine two x by two, यही होगा, टू एक्स का derivative होता है ना टू, तो इससे हमें डिवाइड करना पड़ेगा।
उसके बाद यहाँ पे लिख दो जीरो से लेके पाई बाई टू। तो ये डिवाइड क्यों की है, कोफिशिएंट जो भी होता है आपके पास लीनियर फंक्शन अंदर जो भी है उसके कोफिशिएंट से आपको डिवाइड करना होता है। ये हमने बेसिक Formulas में अच्छे से पढ़ लिया था। तो ये आ गया जीरो से लेके पाई बाई टू। अब उसके बाद हमें क्या करना है, upper limit minus lower limit, और आपका question सॉल्व हो जाएगा। तो सारे question ऐसे ही हैं, अगर आपको पहले वाली exercises आती हैं तो आप question अच्छे से कर सकते हैं, अगर फिर भी नहीं आती तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, मैंने सभी exercises आपको करवाई हुई हैं। तो पाई बाई टू प्लस, अब देखो वन बाई टू बाहर लिख दिया मैंने, तो साइन टू एक्स की जगह क्या पुट करना है, pi by two minus lower limit क्या है जीरो, तो एक्स की जगह पुट कर दिया जीरो, माइनस आएगा यहाँ पे, नहीं तो आप ऐसे कर सकते हो माइनस लगा के ब्रैकेट लगा दो प्लस, फिर ब्रैकेट खोलोगे तो यहाँ माइनस आ ही जाएगा ऑटोमेटिकली, तो यहाँ बन जाएगा साइन जीरो, आ गया इतना। तो आंसर क्या आएगा आपके पास पाई बाय फोर। तो इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा पाई बाय फोर। कैसे आया, ये तो हो जाएगा जीरो, साइन पाई जीरो होता है ना, तो यहाँ क्या बचेगा पाई बाय फोर। अब करते हैं question number thirteen, integration of x three से टू तक आपकी लिमिट है, अपॉन में x square plus one into d x. तो अब आपको इसकी integration करनी है, तो इसके integration कैसे करेंगे, तो अभी आप लिमिट को भूल जाओ, ध्यान से देखो कैसी integration आपकी, सब्सटीट्यूशन से सॉल्व कर सकते हो इसे, तो सब्सटीट्यूशन से इसे सॉल्व करते हैं। तो सब्सटीट्यूट कैसे करोगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी पुट कर देते हैं, ये हमने exercise सेवन पॉइंट टू में अच्छे से कर रखा है अपना, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी पुट कर दिया, तो क्या बनेगा two x d x is equals to d t. क्या करते हैं, दोनों साइड derivative लेते हैं, तो इसका derivative होगा टू एक्स जी और यहाँ पे क्या होगा d x d t by d x, तो डी एक्स इधर चला गया तो ये आपका बन जाता है। तो एक्स जी एक्स किसके इक्वल होगा डी टी बाई टू के। अब ऊपर देखो आपके पास क्या है एक्स जी एक्स, ठीक है ना, आ रहा है समझ, ऊपर क्या है एक्स जी एक्स, तो एक्स जी एक्स की जगह हम लिख सकते हैं डी टी बाई टू। यहाँ पे देखो अब इस क्रॉस को देखना, देखो एक्स जी एक्स की जगह हम लिख सकते हैं डी टी बाई टू, तो d t by two, one by two मैंने बाहर लिख लिया, एक्स स्क्वायर प्लस वन को मैंने लिख दिया टी, ठीक है, लिमिट लिख दी थ्री टू टू, तो ये आपका हो जाएगा गलत। क्यों गलत हो जाएगा, अब आपने अपने पूरे question को सब्सटीट्यूट कर दिया, आपने एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह क्या पुट कर दिया, टी पुट कर दिया, और question किसमें कन्वर्ट कर लिया, टी में। लेकिन ये लिमिट किसकी थी, एक्स की थी, जब आपका फंक्शन डी एक्स में था तब थी आपकी ये लिमिट, तो आपकी लिमिट भी चेंज हो जाएगी जब आप अपने वेरिएबल को चेंज कर दोगे, तो आपकी लिमिट चेंज हो जाएगी। कैसे चेंज होगी, अब देखो एक्स की वैल्यू टू थी, ठीक है, तो जब x square plus one t के इक्वल है तो टी किसके इक्वल होगा, एक्स की वैल्यू टू है तो टी किसके इक्वल होगा टू, टू का स्क्वायर प्लस वन फाइव। तो जब भी आप ऐसे कोई सब्सटीट्यूशन करते हो तो आपको लिमिट चेंज करनी होती है, बच्चे चेंज करना भूल जाते हैं, उसकी वजह से question गलत हो जाता है और मार्क्स कट जाते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, आपको क्या करना है, अपनी लिमिट को चेंज जरूर करना है। टी के अकॉर्डिंग आपकी लिमिट क्या होगी, एक्स स्क्वायर प्लस वन आपका टी से आपने रिप्लेस किया है, तो टी किसके इक्वल है, एक्स स्क्वायर प्लस वन के, तो एक्स की वैल्यू क्या थी टू, तो टी की वैल्यू आई फाइव। अब जब एक्स की वैल्यू थ्री थी तो टी की वैल्यू क्या आई टेन आई। इतना हमें समझ आ गया। तो आपको ये गलती ना करके आपको क्या करना है, लिखना तो यही है, लिमिट चेंज कर देनी है अपनी, क्या होगी टू की जगह लिखना है फाइव और थ्री की जगह लिखना है टेन, तो फाइव टू टेन आ गया इतना समझ में। अब वन बाई टू, अब इसका integration तो हमें अच्छे से आता है, वन बाई टी का integration लॉग टी, और क्या लिमिट है आपकी? फाइव टू टेन तो फाइव टू टेन अब upper limit minus lower limit तो अपर लिमिट क्या है? टेन लोअर लिमिट क्या है? फाइव तो log ten minus log five तो क्या लिख सकते हो? वन बाई टू लॉग देखो log m minus log n क्या फॉर्मूला होता है? लॉग एम अपॉन एन तो लॉग टेन अपॉन फाइव क्या बन जाएगा? लॉग टू तो हो गया question नंबर थर्टीन अब करते हैं question number fourteen integration of two x plus three upon में five x square plus one तो लिमिट क्या है? ज़ीरो से लेके वन तक डी एक्स तो अब अगर आपको exercise सेवन पॉइंट फोर आती है तो आपको ये question अच्छे से समझ आ गया होगा। कैसे करना है आपको? देखो कौन सी फॉर्म है? लीनियर अपॉन में क्वाड्रेटिक तो इसको हम कौन सी फॉर्म में करते हैं? सेवन पॉइंट फोर से हमने इसे किया था। तो कैसे करेंगे? Two x plus three is equals to a d by d x of ये नीचे वाला जो भी आपका डिनोमिनेटर है five x square plus one plus b तो इस तरह से आपको इसे करना है। क्या करते हैं हम? न्यूमिनेटर लिखते हैं a d by d x of denominator plus b तो यहाँ हम इस तरह से इन्हें सॉल्व करते हैं लीनियर बाय क्वाड्रेटिक फॉर्म को। तो two x plus three is equals to a इसका derivative क्या होगा? टेन एक्स प्लस बी अब आप क्या करो, अपना जो भी आपके पास साथ एक्स के साथ कोफिशिएंट है उन्हें कंपेयर कर दो। तो एक्स के साथ यहाँ पे क्या कोफिशिएंट है? टू और यहाँ पे एक्स के साथ क्या कोफिशिएंट है? टेन ए तो tan a is equals to two तो ए की वैल्यू क्या आ गई? वन बाई फाइव ऐसे ही जो यहाँ पे कांस्टेंट है पूरी टर्म में क्या कांस्टेंट है? बी यहाँ पे क्या है? थ्री तो बी किसके इक्वल हो गया? थ्री के इक्वल हो गया। अब हम इसे लिखते कैसे? अगर सेवन पॉइंट फोर आती है तो अच्छे से आपको पता होगा। क्या कर सकते हो आप? टू एक्स प्लस थ्री की जगह ये लिख सकते हो। ठीक है ना? टू एक्स प्लस थ्री की जगह आप इसे लिख सकते हो। तो ए की वैल्यू क्या आई? One by five tan x ये बन गया आपके पास one by five tan x plus three इतना आया। देखो मैं यहाँ लिख देती हूँ one by five tan x plus b ऊपर वाले की जगह हम यही लिख सकते हैं। देखो सॉल्व करोगे वैसे भी यही बन जाएगा। अपॉन में five x square plus one ये लिख दिया मैंने। अब मैं दोनों का अब डिनोमिनेटर अलग अलग कर सकती हूँ। ध्यान से देखो one by five tan x upon five x square plus one plus b की जगह क्या था? सॉरी थ्री थ्री अपॉन में five x square plus one तो यही मैंने क्या किया? डिनोमिनेटर अपना अलग अलग कर दिया। फिर भी आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो सेवन पॉइंट फोर exercise का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी तो आप वहाँ से चेकआउट कर लेना। तो ठीक है, इतना समझ आ गया, इन्हें हमने इन्हें अलग अलग कर दिया। तो जैसे ही इन्हें अलग अलग कर दिया तो दोनों के integration हम अलग अलग कर सकते हैं। तो integration integration थ्री बाहर ले रखा है मैंने सिर्फ़, और यहाँ पे वन बाय फाइव हमने बाहर लिख दिया। आ गया समझ में? क्या किया? इंटीग्रेट अलग अलग कर दिया, जैसे डिनोमिनेटर अलग अलग कर लिए। ठीक है? अब क्या करोगे अपना? देखो दोनों तरफ़ आपको इंटीग्रेट करना है। अब सिंपल होती है वैसे वाली integration, इस exercise में आपको डेफिनेट integration में कुछ भी अलग नहीं है, सिर्फ़ आपको अपनी पूरी integration करने के बाद एक लिमिट पुट कर देनी है। तो आपको क्या करना है? पूरी integration आपने हुई है? नहीं हुई ना? तो पूरी integration करते हैं पहले इसकी। तो कैसे करेंगे? इसको इंटीग्रेट करो, कुछ भी अलग नहीं करना है आपको, सिंपल आप भूल जाओ कुछ टाइम के लिए कि आपको आपको लिमिट भी गिवन है। आप सिर्फ़ इतना देखो, अगर आपको इसके integration गिवन होती तो आप कैसे करते हैं सब्सटीट्यूशन से? तो सब्सटीट्यूशन करते हैं, नीचे वाले को क्या पुट कर देते हैं? टी। तो इसका सब्सटीट्यूशन करेंगे तो यहाँ क्या आएगा? Tan x d x equals to D T इतना आ जाएगा। तो one by five tan x d x को हम लिख सकते हैं डी टी और नीचे के लिख सकते हैं हम टी ठीक है, अब लिमिट चेंज करनी है, हमें पता है एक्स को अगर हम जीरो पुट करते हैं, एक्स जीरो था तो टी किसके इक्वल होगा, ध्यान से देखो यहाँ पे जीरो था तो टी आएगा वन, एक्स को वन पुट करेंगे तो टी क्या आएगा, सिक्स आएगा। तो लिमिट हो गई वन से लेके सिक्स तक। अब इसके integration कैसे सॉल्व कर सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं अंडर रूट एक्स स्क्वायर को अंडर रूट फाइव एक्स का होल स्क्वायर। ये वाले Formulas हमने अपने exercise 7.4 में पढ़े थे। तो हमने फाइव एक्स स्क्वायर को लिख दिया अंडर रूट फाइव एक्स का होल स्क्वायर और वन को लिख सकते हैं वन का होल स्क्वायर, इतना कर दिया हमने। अब दोनों तरफ integration करते हैं, one by five one by T का integration लॉग टी, लिमिट क्या है वन से लेके सिक्स तक। अब यहाँ पे देखो कैसे integration होगी, बिल्कुल सिंपल से integration है, थ्री तो बाहर था ही, अंदर integration करते हैं one upon x square plus a square. ये फॉर्मूला किस चीज का, इसका फॉर्मूला क्या था, one upon x square plus a square, one upon a tan inverse x by a. अब एक्स की जगह क्या है हमारे पास अंडर रूट फाइव एक्स और ए की जगह क्या है वन, ठीक है। इसको भूल जाओ मैंने क्या लिखा है, ये थ्री पता है ना अभी तक आपको, सिर्फ इतना याद रखो। वन अपॉन ए, ए की वैल्यू क्या है वन, तो वन अपॉन वन, ठीक है। टेन इनवर्स एक्स की जगह क्या है ये under root five x upon में ए की जगह हमने लिख दिया वन, इतना आ गया समझ में। उसके बाद देखो अंदर जो भी आपका लीनियर फंक्शन होता है, जो भी आपका लीनियर फंक्शन होता है, मैं दोबारा बोल रही हूँ, उसका आपको क्या करना होता है, derivative से डिवाइड करना होता है। तो इसका derivative क्या आएगा अंडर रूट फाइव, तो उससे आपको डिवाइड कर देना है। तो आ गया समझ में, यही आपके फॉर्मूला होता है। तो आपको क्या करना है, derivative से डिवाइड कर देना है। अगर आप इस चीज में कंफ्यूज होते हो या फिर भूल जाते हो इससे डिवाइड करना, तो आपको क्या करना होता है, आप क्या करो फाइव को पहले यहाँ पे कॉमन ले लो। तो जैसे ही आप फाइव को यहाँ कॉमन लोगे, बाहर क्या बन जाएगा थ्री बाई फाइव, अंदर क्या बन जाएगा x square plus one by five, ये बन जाएगा, ठीक है। तो उसको हम लिख सकते हैं वन बाई रूट फाइव का होल स्क्वायर। फिर आप ए की जगह ई से पुट करोगे, तो आप इस मेथड से भी कर सकते हो, इससे भी कर सकते हो। तो हम जो आगे question करेंगे मैं आपको इस मेथड से भी बता दूंगी, ठीक है। इतना समझ में आ गया और ये वाला हमारा हो गया। अब कुछ नहीं बचा, आपको सिर्फ लिमिट पुट करनी है। तो एक तरह से आपकी exercise रिवीजन exercise भी हो गई, आपकी सारी exercise इसमें रिवाइज हो गई। तो log six minus log one यही बनेगा थ्री बाई रूट फाइव। उसके बाद यहाँ पे भी log tan inverse root five minus tan inverse zero, इतना बन गया, ठीक है। One by five log m minus log n, log m upon n plus three by root five, और यहाँ पे ये बचेगा, इसका आंसर तो आ जाएगा जीरो आ जाएगा। तो आ गया question नंबर फोर्टीन भी समझ। तो अब करते हैं question number fifteen, integration of x e raise to the power x square d x zero to one. तो समझ आ गया होगा कैसे करना है सब्सटीट्यूशन से। तो एक्स स्क्वायर को पुट कर देते हैं टी, तो क्या आएगा two x d x is equals to d t. तो एक्स डी एक्स किसके इक्वल आएगा डी टी बाई टू के। बिल्कुल सिंपल सा question है, एक्स जीरो के इक्वल है तो टी किसके इक्वल होगा, जीरो के। एक्स वन के इक्वल है, देखो यहाँ पुट करो वन, टी किसके इक्वल होगा, वन के, तो इसमें तो लिमिट आपकी चेंज ही नहीं हुई, तो जीरो टू वन ही रहेगी। अब यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, देखो एक्स जी एक्स किसके रिप्लेस करोगे, डी टी बाई टू से, तो d t by two, e raise to the power x square, e raise to the power t लिख सकते हैं इसे, ठीक है। अब one by two e raise to the power t का integration e raise to the power t. अब देखो जीरो टू वन आएगी, क्या आएगी हमारी लिमिट, जीरो टू वन, तो upper limit minus lower limit हो गया one by two e raise to the power one e something raise to the power zero one. तो आ गया question सॉल्व हो गया, बिल्कुल सिंपल सा था। तो अब करते हैं question number sixteen, integration of five x square upon में x square plus four x plus three into d x one से टू। तो अब ये आपके कौन से exercise से लिंक है, सेवन पॉइंट फाइव से। हमने पार्शियल फ्रैक्शन पढ़ी है अच्छे से, तो ये पार्शियल फ्रैक्शन का ही question है। तो हमने पार्शियल फ्रैक्शन में मैंने आपको एक नोट पढ़वाया था, तो उस नोट में क्या था, अगर degree of numerator is equals to degree of denominator, then firstly हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं अपने न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो न्यूमिनेटर क्या है, फाइव एक्स स्क्वायर, और डिनोमिनेटर क्या है, x square plus four x plus three. तो इससे इसको डिवाइड करते हैं, लॉन्ग डिवीजन मेथड से हम अपने डिवीजन करेंगे। तो क्या आएगा, देखो फाइव यहाँ लिखोगे, यहाँ क्या आएगा, five x square plus twenty x plus fifteen, ठीक है। उसके बाद हम इनके साइन चेंज करते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, तो ये कैंसिल हो गए, यहाँ पे साइन चेंज कर दिया, तो क्या आंसर आया, minus twenty x minus fifteen. तो ये बन गया आपका रिमाइंडर, ठीक है, इतना आ गया आपके पास। उसके बाद आपको क्या करना होता है, किस फॉर्म में लिखते हैं हम इसे, फाइव, ठीक है, किस फॉर्म में लिखते हैं, यहाँ ये फाइव प्लस ये माइनस रिमाइंडर अपॉन में दिस, इस फॉर्म में हम अपने question को रिप्रेजेंट करते हैं। आप इसको सॉल्व करोगे तो आप देखोगे आपके पास यही बनेगा। तो आपको किस फॉर्म में लिखते हैं, five plus this upon this. अगर नहीं समझ आए तो सेवन पॉइंट फाइव exercise एक बार जरूर कर लो, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब कैसे करना है, वन से लेकर टू तक इसे इंटीग्रेट करना है। आपने इस फंक्शन को इसमें कन्वर्ट किया तो मतलब आप इन दोनों का अलग अलग integration कर सकते हो, तो इन दोनों का अलग अलग integration हम कर देते हैं, ठीक है। इस तरह से हमने इन दोनों का अलग अलग integration के फॉर्म में लिख दिया। अब इसका integration तो हमें आता है, इसका integration क्या होगा, फाइव एक्स होएगा, और उसके बाद हम अपनी लिमिट पुट कर देंगे। तो इधर तो हमें कुछ दिक्कत नहीं है, हमें बिल्कुल सिंपल लग रहा है। इधर का कैसे करेंगे, इधर देखो आपकी कौन सी टाइप बनेगी, या तो आप इसे कर सकते हो exercise सेवन पॉइंट फोर से, लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक, आप उससे भी कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ पे भी पार्शियल फ्रैक्शन लगा सकते हैं। कैसे, आप नीचे देखो यहाँ पे इसके फैक्टर्स बन सकते हैं x square plus four x plus three के, क्या फैक्टर बनेंगे, x plus one x plus three, ऊपर आपके पास ये था। अब हम इसमें पार्शियल फ्रैक्शन लगाते हैं पहले, उसके बाद आपको यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। तो पार्शियल फ्रैक्शन कैसे लगेगी, या इस पे आपको पार्शियल फ्रैक्शन लगानी है। तो देखो नीचे लीनियर फैक्टर्स हैं आपके, ठीक है ना, आ रहा है समझ में, नीचे लीनियर फैक्टर्स हैं, तो a upon x plus one plus b upon x plus three, तो इसे आप, आप पार्शियल फ्रैक्शन कहते हैं ना हम अपनी, तो a upon x plus one plus b upon x plus three, ठीक है, इतना समझ में आ गया हमें। Minus twenty x minus fifteen is equal to multiply कर रहे हैं, सिर्फ कुछ नहीं करा, क्या आएगा a x plus three plus b x plus one. क्या किया हमने यहाँ पे एलसीएम ले लिया, तो जैसे ही एलसीएम लोगे यहाँ क्या आएगा a x plus three b x plus one, और ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। उसके बाद क्या करना है, आप एक्स की क्या करो, इसे जीरो पुट करके देखो, इसे जीरो पुट करोगे तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी माइनस थ्री, तो एक्स को माइनस थ्री पुट करोगे एक बार और एक बार एक्स को माइनस वन पुट करोगे, तो माइनस थ्री पुट करोगे तो ये वाली वैल्यू तो पूरी जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या आएगा minus three plus one minus two b, तो ऐसे ही आपको सॉल्व करोगे तो बी की वैल्यू आ जाएगी minus forty five by two. X को माइनस वन पुट करोगे तो ए की वैल्यू आएगी फाइव बाई टू। इतना हो गया हमारे पास। अब एक्स को कुछ भी पुट कर सकते हैं, बस आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी टफ हो जाएंगी अगर आप और कुछ पुट करेंगे, तो ज़्यादा सिंपल यही है, तो आप इसे पुट कर लीजिए। उसके बाद आपके पास ये दोनों आ गए, ठीक है। अब आपको सिर्फ इतना पता है कि ये आपका इसके इक्वल था, ठीक है, ए किसके इक्वल है five by two upon x plus one plus b किसके इक्वल है minus forty five by two x plus three. तो अगर आपको इसकी integration करनी है तो इसका मतलब अगर आप इन दोनों का अलग अलग इंटीग्रेट करोगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना था, ये इसके integration plus integration of this, तो integration of five by two one upon x plus one d x minus forty five by two integration one upon x plus three into d x. Limit हमने अपनी लगा दी। तो आपको पार्शियल फ्रैक्शन अच्छे से आनी चाहिए ये question सॉल्व करने के लिए। तो पार्शियल फ्रैक्शन हो गई हमारे पास, वन, वन से लेकर टू तक लिमिट हो गई और वन से लेकर टू तक, तो फाइव एक्स वन से लेकर टू तक plus five by two log x plus one, one upon x plus one का क्या होता है integration log x plus one, one से लेकर टू तक आपकी लिमिट है, माइनस फोर्टी बाई टू इसकी integration क्या होगी log x plus three, one से लेकर टू तक आपकी लिमिट हो गई। आ गया question सॉल्व करना। अब तो सिर्फ हमने लिमिट अप्लाई करी है, क्या आएगा upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट करेंगे तो यहाँ टेन बनेगा, लोअर लिमिट करेंगे तो वन, तो क्या बन जाएगा आंसर टेन, सॉरी फाइव बनेगा, तो टेन माइनस फाइव, फाइव आ गया आपके पास, फाइव बाई टू बन गया। यहाँ अपर लिमिट करेंगे तो थ्री और लोअर लिमिट करेंगे तो टू, तो लॉग थ्री बाई टू आ जाएगा। ऐसे ही आप इसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो बिल्कुल सिंपल question था अगर आपको पार्शियल फ्रैक्शन आती है तो। अब करते हैं question नंबर सेवनटीन। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो मैं आपको जवाब देने की जरूर कोशिश करूंगी। तो zero to pi by four integration करनी है आपको two secant square x plus x cube plus two into d x. तो इन सबकी integration हमें आती है, तो करते हैं पहले सिंपल integration. तो क्या होगी टू सेकेंड स्क्वायर एक्स की integration tan x plus x cube की integration x to the power four by four plus two के integration टू एक्स। लिमिट क्या लगानी है zero to pi by four. तो पाई पहले अपर लिमिट पुट करते हैं ना, तो टू एक्स की जगह रिप्लेस कर दो पाई बाई फोर से, प्लस वन बाई फोर लिख दिया हमने, एक्स की जगह रिप्लेस कर दिया पाई बाई फोर का तो पावर हो गई फोर, प्लस टू एक्स की जगह हमने लिख दिया pi by four minus lower limit x की जगह पुट करो जीरो, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो और ये भी जीरो, तो आंसर आ गया जीरो। अब, अब कुछ नहीं करना है, एक्स पाई बाई फोर क्या होता है वन, तो आंसर आ गया टू, और यहाँ पे इसको सॉल्व करोगे तो कैलकुलेशन करके आपके पास ये आ जाएगा और यहाँ पे बनेगा पाई बाई टू। हो गया question सॉल्व। करते हैं question नंबर एटीन।
Zero to pi by eight sine square x by two minus cos square x by two into d x. अब sine square x by two और cos square x by two के integration कैसे करते हैं, इसे कन्वर्ट करते हैं पहले इसके फॉर्मूला में। तो sine square x by two का फॉर्मूला क्या होता है, one minus cos x by two minus cos square x by two का फॉर्मूला क्या होता है, one plus cos x by two. अगर आपको ये Formulas नहीं आते हैं या फिर याद करने में थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है तो आप, मैंने एक वीडियो बनाई हुई है तो आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से सारे ट्रिग्नोमेट्रिक Formulas को आसानी से याद कर सकते हैं। तो ठीक है, one minus cos x by two minus one plus cos x by two. Integration तो हमने अभी तक की नहीं है, तो zero to pi into d x, इतना समझ में आ गया। अब इसके वो करो एलसीएम लो यहाँ पे, तो एलसीएम लोगे टू, ठीक है। तो क्या बनेगी calculation, one minus cos x minus one minus cos x, तो बनेगा माइनस टू कोस एक्स, यही बनेगा, माइनस टू कोस एक्स बनेगा। आप कैलकुलेशन करके यहाँ पे देख भी सकते हैं। अपॉन में टू आ गया, तो अब देखो टू से टू कैंसिल हो गया, बचा क्या, माइनस बाहर ले लिया मैंने, कोस एक्स डी एक्स। अब तो integration सिंपल हो गई, कोस एक्स की integration क्या होती है, sine x, zero to pi आपकी लिमिट हो गई, तो upper limit minus lower limit, तो साइन पाई की वैल्यू भी जीरो होती है और साइन जीरो डिग्री की वैल्यू भी जीरो ही होती है, तो आंसर क्या आ गया आपके पास, जीरो। अब करते हैं question number nineteen, integration of six x plus three upon में x square plus four into d x, zero से लेकर टू तक। तो कैसे करोगे इसके integration, ध्यान से देखो कौन सी फॉर्म है, लीनियर अपॉन में क्वाड्रेटिक। तो लीनियर अपॉन में क्वाड्रेटिक integration कैसे करते हैं, एक्स प्लस थ्री ए, क्या करोगे, इसका derivative क्या होगा, टू एक्स प्लस बी, आ गया होगा अभी तक तो मेथड अच्छे से। तो अब क्या होगा, इसको क्या करो, इक्वल रखो आपस में, तो क्या बनेगा, two x is equals to six और b is equals to three, तो ए की वैल्यू आ गई थ्री और बी की वैल्यू आ गई थ्री। तो अब ए और बी की वैल्यू आ गई हमारी, तो अब क्या करेंगे इसको, देखो थ्री हमने लिख दिया, ठीक है, ध्यान से देखो सिक्स एक्स प्लस थ्री को हमें रिप्लेस करना था इससे, तो ए की जगह हमने लिखा थ्री टू एक्स अपॉन में x to the power x square plus one plus b की जगह हमारे पास क्या आया, थ्री अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ये बना था, ठीक है ना, ध्यान से देख लो यही बनेगा। सिक्स एक्स प्लस थ्री की जगह सिर्फ मैंने ये लिखा है और एलसीएम को मतलब डिनोमिनेटर को अलग अलग कर दिया, आ गया इतना समझ में। तो ये हमारे पास बन गया। Integration की लिमिट क्या है, जीरो से टू, तो ये याद रखनी है, ये जरूर लगानी है। इसके बाद देखो इसकी integration क्या होगी, एक्स स्क्वायर प्लस फोर, तो इसकी integration क्या होगी, एक्स स्क्वायर प्लस फोर को टी के इक्वल पुट कर दो, उसके बाद क्या आएगा, two x d x equals to d t. इसकी integration हमें आती है, कैसे करोगे, वन अपॉन, पहले इधर का ही सिखा देती हूँ, थ्री, देखो one upon x square plus a square, यही फॉर्मूला होता है, वन अपॉन ए, ए की वैल्यू क्या है टू, ठीक है, tan inverse x by a, मैं एक स्टेप यहाँ पे मैंने नहीं किया है तो मैं यहाँ कर देती हूँ, थ्री था तो वन अपॉन ए, ए की वैल्यू क्या है two, tan inverse x, x की वैल्यू क्या है एक्स ही है, अपॉन ए की वैल्यू क्या है टू, ठीक है ना, यही आया। अब देखो upper limit minus lower limit, तो जीरो से टू। अब यहाँ पे देखो अपर लिमिट लगाएंगे तो क्या बनेगा, वन आ जाएगा, टू बाई टू वन आ जाएगा, माइनस टेन जीरो। तो ये वाला स्टेप मैंने यहाँ नहीं किया था तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। इतना समझ में आ गया। इधर की integration तो सॉल्व हो गई, सिर्फ यहाँ पे वैल्यू वैल्यू निकालनी है हमें और हो जाएगा हमारा आंसर। अब इधर की integration सब्सटीट्यूशन से होगी, तो एक्स स्क्वायर प्लस फोर को टी पुट किया, टू एक्स डी एक्स आ गया डी टी के इक्वल, तो ऊपर लिख दिया डी टी और नीचे आ गया हमारे पास टी। तो अब एक्स जीरो के इक्वल है तो टी किसके इक्वल है, फोर के, और एक्स को टू पुट करके देखो तो टी किसके इक्वल आएगा, एट के। तो फोर टू एट हमारी लिमिट भी चेंज हो गई। तो अब होने वाला है बस question सॉल्व, बिल्कुल सिंपल सा बचा, अब तो हमें कुछ करना ही नहीं है। तो क्या होगा, लॉग टी लिमिट क्या है, four to eight plus three by two pi by four, बस upper limit minus lower limit, और आपका question सॉल्व हो जाएगा और ये आपका आंसर आ जाएगा। अब करते हैं question number twenty, integration of x e raise to the power x plus sine pi x d x, limit क्या है जीरो टू लेके वन तक। तो इसकी integration हमें आती है, ध्यान से देखो, साइन की integration क्या होगी, minus cos pi by four x, और उसके बाद साइन मतलब लीनियर फंक्शन के अंदर अंदर जो भी फंक्शन होता है उसका derivative से डिवाइड करते हैं। तो अंदर फंक्शन क्या है पाई बाई फोर एक्स, तो पाई बाई फोर इसका derivative आएगा तो उससे हमने डिवाइड कर दिया। तो इसकी integration तो हमें आती है। इसकी integration हमने कहाँ पढ़ी थी, exercise सेवन पॉइंट सिक्स में। तो इसकी integration कैसे होगी, देखो ये फर्स्ट फंक्शन है और ये आपका second function, integration by parts में हमने किया था ना, तो ये आपका फर्स्ट फंक्शन है और ये वाला आपका सेकंड फंक्शन है। तो क्या फॉर्मूला था, फर्स्ट कांस्टेंट सेकंड का integration, तो e raise to the power x का integration e raise to the power x minus integration of first का derivative, तो एक्स का derivative क्या हो गया वन, इसका integration, इस सेकंड फंक्शन का integration, तो वो क्या आएगा e raise to the power x d x. तो यही आपका फॉर्मूला था, अच्छे से देख लो, यही था फर्स्ट कांस्टेंट सेकंड का integration minus integration of first का derivative सेकंड का integration इंटू डी एक्स। हो गया इतना सॉल्व। उसके बाद क्या करो, इसका आंसर क्या आएगा, देखो सॉल्व करके integration करो इसको, e raise to the power x का integration e raise to the power x, तो इसका integration ये आया पास, तो इसके जगह हमने ये लिख दिया और इसका integration हमने ये लिख दिया। पावर लिमिट क्या है आपके जीरो से लेके वन तक। अब कुछ नहीं करना, upper limit minus lower limit, तो एक्स की जगह वन पुट करेंगे तो यहाँ बनेगा ई, यहाँ पे भी e minus four by pi by four है नीचे, तो ऊपर जाके फोर बाई पाई, और यहाँ पे सॉल्व करो कोस पाई बाई फोर क्या होता है वन बाई रूट टू, आ गया इतना सॉल्व करना, माइनस, अब उसके बाद क्या करो जीरो पुट करो तो ये भी जीरो हो गया, e raise to the power zero put करोगे तो वन आएगा आंसर, और यहाँ पे जीरो पुट करोगे तो क्या आंसर आएगा, देखो cos pi by four, sorry cos zero क्या बन जाएगा आपके पास वन बन जाएगा, तो आंसर क्या यहाँ पे क्या बचेगा फोर बाई पाई। तो यही हो गया आपकी कैलकुलेशन। और मैथ में आपको प्रैक्टिस करके देखना जरूरी होता है, आप सिर्फ question समझ के नहीं सोच सकते कि आपको question आ गया, तो आपको एक बार जरूर लिख के question को करना होता है। तो अब आपके पास आंसर सॉल्व कर सकते हो, ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा देख लो आप, ये आंसर आपका आ जाएगा।
अब तो हमारे सिर्फ दो question बचे हैं इस exercise के, आप चाहो तो स्टेटमेंट बुक से मैच भी कर सकते हो। Integration of d x upon में one plus x square, one से लेकर रूट थ्री तक इसकी लिमिट है। तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, one upon one plus x square, इसकी integration क्या होती है, टेन इनवर्स एक्स, यही होता है इसका formula, वन अपॉन ए, ए की वैल्यू क्या है one, tan inverse x by a, one by root three आपकी लिमिट थी, वन से लेकर रूट थ्री तक। तो upper limit minus lower limit हो गया। अभी देखो अंडर रूट थ्री को लिख सकते हैं टेन पाई बाई थ्री, ठीक है, tan inverse tan pi by three क्या बनेगा, pi by three minus tan inverse tan pi by four क्या बनेगा, पाई बाई फोर। तो आंसर सॉल्व करके क्या आ जाएगा, पाई बाई ट्वेल्व। ये आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा था आपने। अब करते हैं question नंबर 22, ये लास्ट question है। जीरो से लेकर two by three one upon four plus nine x का whole square into d x. तो आपको इसकी integration करनी है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, या फिर क्या कर लो, अपना नाइन को कॉमन ले लो, क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन हो तो ज्यादा अच्छा है, तो हमने नाइन कॉमन ले लिया। तो अंदर क्या बचेगा, four by nine x square. मैं आपको बाद में बताऊंगी, अगर आप नाइन कॉमन नहीं लेना चाहते तो आप क्या करोगे, जीरो से लेकर टू बाई थ्री ये बन गया, डी एक्स यहाँ क्या बनेगा, four by nine plus x square. अब फोर बाई नाइन को हम लिख सकते हैं टू बाई थ्री का whole square plus x square, इतना आ गया। अब देखो वन बाई नाइन तो बाहर था ही, अब इसका फॉर्मूला क्या होगा, one upon x square plus a square, one upon a यही बनेगा। क्या फॉर्मूला होता है, one upon a tan inverse x by a. तो ए की जगह क्या है, टू बाई थ्री, तो one upon two by three क्या बनेगा, थ्री बाई टू बन जाएगा। टेन इनवर्स एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स है, सॉरी एक्स की जगह तो एक्स ही है, एक्स बाई ए, ए की जगह क्या है, टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री, थ्री नीचे था तो ऊपर चला गया, तो three by three x by two बन गया। लिमिट क्या आपकी जीरो से लेके टू बाई थ्री तक, ठीक है ना, आ रहा है समझ। तो one by six upper limit minus lower limit, कुछ नहीं करा, थ्री बाई टू था ही, एक्स की जगह क्या पुट कर दिया, upper limit minus lower limit, तो आंसर क्या आ गया, one by six pi by four. तो यही बनेगा आपके पास, यहाँ पे सॉल्व कर लीजिए, टेन इनवर्स वन बनेगा, तो टेन इनवर्स वन का हमने लिख दिया पाई बाई फोर, तो आंसर आ गया पाई बाई ट्वेंटी फोर। नहीं तो आप क्या कर सकते हैं इस question में, ध्यान से देखना, अभी मैं आपको क्या बताऊंगी, जीरो से लेकर two by three d x, direct लिख सकते हैं आप इसे टू का स्क्वायर प्लस थ्री एक्स का होल स्क्वायर, ये आप इसे लिख सकते हैं। तो अब भी आपका यही फॉर्मूला बनेगा, one upon a square plus x square, मतलब one upon x square plus a square. बस एक्स की जगह हमारे पास क्या है, थ्री एक्स है, और ए की जगह क्या है, टू। तो अब आपके पास क्या बनेगा सोल्यूशन, ध्यान से लिख के देखो क्या बनेगा, वन अपॉन ए, ए की जगह क्या है टू, तो one upon two tan inverse x, x की जगह क्या है थ्री एक्स अपॉन ए, ए की जगह क्या है टू, इतना आ गया one upon a tan inverse x by a, इतना बन जाएगा आपके पास। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपके पास अंदर लीनियर फंक्शन है उससे आपको डिवाइड करना है। तो लीनियर फंक्शन क्या है, अंदर हर फंक्शन का हम derivative से डिवाइड करते हैं ना। तो देखो अगर यहाँ पे x होता है तो x का derivative क्या होता है वन, तो उससे डिवाइड करते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ थ्री एक्स है तो थ्री एक्स का derivative क्या है थ्री, तो उससे हमें इसे डिवाइड कर देना है। तो डिवाइड करोगे तो यहाँ आ जाएगा सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये बन जाएगा one by six tan inverse three x by two. देखो यही बनेगा one by six tan inverse three x by two. Limit आपको लगा देनी है जीरो से लेकर थ्री बाई टू टू बाई थ्री तक। तो मैं आपको प्रेफर करूंगी कि आप इस वाले मेथड को फॉलो करें। हमेशा एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन बना दीजिए और उसके बाद अपने question को सॉल्व करें। इससे आपको ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी और ना ही कंफ्यूजन होगी। तो आपकी मर्जी, आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं होप करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए और आप मुझे कमेंट में बता भी सकते हैं कि मैं आगे किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करूंगी। Thank you.